Hello everyone, welcome back to your class. Last class में हम पढ़ रहे थे कॉम्बिनेशंस के बारे में। परम्यूटेशन ऑलरेडी डन। Combination की कल हमारी फर्स्ट क्लास थी जिसमें हमने combination को समझा कि what combination is all about. Let's recall what we have done earlier. क्या किया था कल की क्लास में? हमने कहा रिलेट करो combination को किससे? परम्यूटेशन से। परम्यूटेशन से रिलेट करके हमने combination का फॉर्मूला क्या बना लिया था? NCR is equal to NPR divided by factorial R. और इसी फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे थे। One thing to be kept in mind always is कि combination जहां भी होगा वहां order of things does not matter, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको खाली क्या करना है? सिलेक्शन करना है। That's why permutation अलग है और combination अलग है। परम्यूटेशन की पहचान ही क्या है? अरेंजमेंट एक तो, और दूसरी चीज ऑर्डर मैटर करेगा वहां पे। अब एक combination में कल की क्लास में हमने क्वेश्चंस काफी सारे एग्जांपल्स किए थे जिनमें हमारे सिंपल क्वेश्चंस चले। Simple question in the sense कि वहां पे एडिशन या मल्टीप्लिकेशन रूल का कोई काम ऐसा नहीं आया। आया क्या बेटा? नहीं आया ना। एक बार रिकॉल करते हैं what is addition rule and what is multiplication rule. दोनों रूल क्या है? जो सेम परम्यूटेशन में यूज हो रहे थे वही यहाँ combination में भी यूज होगा। एडिशन रूल क्या कहता है? कौन सी कंडीशन होती है? और वाली, या तो ये या ये। अगर उनमें से एक चीज ही ले सकते हो एक बार में तो हम कौन सा रूल लगाते हैं? एडिशन रूल, की सारे कॉम्बिनेशंस को क्या कर देंगे? ऐड कर देंगे। क्या करना है? कॉम्बिनेशंस को ऐड करना है। Now coming to multiplication rule, उसमें कौन सी कंडीशन होती है? एंड, मतलब दोनों चीजें साथ साथ चलेंगी। जितने भी सिलेक्शंस है वो सारे साथ साथ होंगे एक साथ, एक ही सिचुएशन में, तो उसके बीच में क्या लगेगा? मल्टीप्लिकेशन लगेगा। तो ये चीज आपको दिमाग में रखनी है कि परम्यूटेशन में जैसे हम एडिशन और मल्टीप्लिकेशन रूल यूज कर रहे थे, same rules are applicable in combination also, combination में भी लगेंगे। और एडिशन रूल की पहचान है और वाली कंडीशन, और मल्टीप्लिकेशन रूल की पहचान है एंड वाली कंडीशन। अब जो हम नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे उसमें इन दोनों का यूज रहेगा। जो हमारा एग्जाम्पल 4 है, जो आपकी बुक में ही दिया हुआ है मॉड्यूल में, उसमें हमें दोनों चीजें यूज करनी है, एडिशन रूल भी और मल्टीप्लिकेशन रूल भी। कल हमने इसको शुरू जरूर किया था लेकिन हमने पूरा नहीं किया था, बस एक बार ऐसे ही समझा था। लेकिन आज हम वापस से इसको पढ़ेंगे, समझेंगे कि what is to be done in this question. 7 members है कमिटी में चोजन, मतलब मुझे 7 लोगों की कमेटी बनानी है, जिसमें कहां से आएंगे लोग? 6 chartered accountant, 4 economist and 5 cost accountant.
ये तीन कैटेगरी के लोग हैं जिसमें से मुझे कितने लेने हैं? सेवन लेने हैं। अगर मुझे बेटा इतना ही क्वेश्चन देता, क्वेश्चन में इतना ही बोला होता, तो आप क्या करते? आप इनको तीनों को ऐड कर लेते और उसमें से सेवन ले लेते। भाई तीनों ऐड करके कितने होंगे? फिफ्टीन। फिफ्टीन सी सेवन करते और काम खत्म। सिलेक्शन ही है ना, कौन सा कितना लेना ये थोड़ी ना बोला। अगर क्वेश्चन यहीं तक होता तो हम इसमें सिंपली फिफ्टीन सी सेवन करके अपना आंसर निकाल लेते, लेकिन क्वेश्चन में आगे क्या दे दी? कंडीशन, और जहां कंडीशन आएगी वहां फिर एडिशन मल्टीप्लिकेशन रूल भी काम आएंगे। तो यहां पे क्या दिया, in how many ways can this be done if in the committee there must be at least one member from each group. हर एक ग्रुप से एक मेंबर होना ही चाहिए, and at least three chartered accountant, और कम से कम तीन चार्टेड अकाउंटेंट होने चाहिए। ये कंडीशन मुझे दे दी कि मेंबर तो सात ही रहेंगे, there is no doubt as such कि सात मेंबर नहीं होंगे, लेकिन सात मेंबर में आपका एक काम ये है कि तीन चार्टेड अकाउंटेंट होने चाहिए, एक मेंबर हर कमेटी का आना चाहिए। तो क्या ca में भी एक और जोड़ूं? क्यों जोड़ना है, वो तो तीन ऑलरेडी है ना। एटलीस्ट वन है तो इकोनॉमिस्ट भी एक आएगा और कॉस्ट अकाउंटेंट भी एक आएगा, फिर और बच गए वो कहां से आएंगे? तो इसका हमें क्या करना पड़ेगा, पूरा तरीके से सोल्यूशन देखना पड़ेगा। तरीके से इन द सेंस कई सारे वेज इसके पॉसिबल होंगे, there are many ways possible, उसको हमें देखना है। तो उसको करने के लिए हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को यहां एक प्रॉपर तरीके से सॉल्व करते हैं। I need to make a committee of seven members. Committee है जिसमें कितने मेंबर होने चाहिए? सेवन। अब सेवन मेंबर्स को चूज करना है, आउट ऑफ सात मेंबर को चूज करना है, कहां कहां से? एक कैटेगरी है ca, एक कैटेगरी है इकोनॉमिस्ट, और नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है कॉस्ट अकाउंटेंट। इनमें से मुझे चूज करना है। ये टोटल कितने कितने हैं? सिक्स, फोर और फाइव। कंडीशन क्वेश्चन में क्या दिए, कंडीशन के अकॉर्डिंग चलेंगे। कंडीशन क्वेश्चन में दिए कम से कम ये कितने होने चाहिए? तीन, ये एक होना चाहिए और ये एक होना चाहिए। उसके अलावा बाकी दो मेंबर है वो कहीं से भी ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब वो दो मेंबर कहां से लूं, तो सबसे पहला तो मैंने क्या सोचा, इसमें एक और इसमें एक और ले लो, तो पहला वे तो यही हुआ ना। तो हम इसके कई सारे वेज है वो सारे हमें बनाने पड़ेंगे। तो first way is to make a table like this, CA, फिर इकोनॉमिस्ट, और फिर हम इसको कॉस्ट अकाउंटेंट को भी साथ में ले लेते हैं। ये हो गया। यहां से हमें निकालना है। तो पहले में मैंने तीन लिए, दो लिए और दो लिए। ये तरीका ठीक है, ये तरीका बिल्कुल ठीक है, सात मेंबर हो गए। दूसरे में ये तो तीन ही है, इसमें से तीन ले लिए, इसमें से खाली एक ही लिया, ये भी तो एक तरीका है ना, दिस इज वन वे। अब क्या इसको और किसी तरीके से भी लिया जा सकता है? यस, वो दो दो वाला तो सेम ही रहेगा, उसमें टू इसमें टू, चाहे कैसे भी करो, वो टू है ना वैल्यू, तो सेम है दोनों में। अब आते हैं कि इनमें से एक और तीन और दो दो लेने की बजाय ca भी तो बढ़ा सकते हैं, बढ़ा सकते हैं ना बेटा, उसमें से चार ले लो या फिर क्या ले लो, पांच ले लो। पांच से ज्यादा ले पाएंगे क्या? नहीं, क्योंकि एक एक तो इनमें से लेना पड़ेगा ना। तो दो कंडीशन और बनेगी, एक तो चार ca वाली और एक पांच ca वाली। पहले पांच वाली लिख लेते क्योंकि वो आसान है। आसान क्यों? क्योंकि उसमें हमें एक एक लेना है बस खाली। तो चौथी कंडीशन में मैंने लिखा सीधे पांच ca ले लो, यहाँ पे एक और एक। इस कंडीशन को क्या रिपीट लिखेंगे? नहीं, क्योंकि सेम ही रहेगी, पांच एक और एक, इसको रिपीट नहीं लिखना। अब आ जाते हैं अगली कंडीशन, फिफ्थ वन। अब की बार मुझे चार लेने हैं ca, फोर सीएस। अब देखो, अब ये फिर से बदलेगा। अब कितने लोग और लेने? तीन, एक यहां से, दो यहां से, फिर दो यहां से, एक यहां से, और ये चार के चार। अब बताओ और भी कोई तरीका पॉसिबल है या इतने ही होंगे? सोच के देख लो एक बार। Is there any other way possible और दीज आर द वेज? भाई मिनिमम तीन ca लेने हैं, हमने तीन से शुरू किया, ठीक है, चार लिए तो कंडीशन देख ली, पांच लिए तो कंडीशन देख ली, उनमें एक एक हमेशा आ ही रहा है, बाकी हमने बना लिए। अब इनको करेंगे कैसे, कब मल्टीप्लिकेशन कब एडिशन, ये सबसे बड़ा टास्क है। ये तीनों चीजें बेटा साथ में होगी, साथ में ही होगी ना ये तीनों चीजें, तो इनमें क्या होगा? मल्टीप्लिकेशन। जो चीजें साथ में होती है उनमें क्या होता है? मल्टीप्लिकेशन। लेकिन एक मेथड जब फॉलो होगा तो दूसरा होगा क्या? नहीं। तो कौन सी कंडीशन? और वाली। तो इनके सबको क्या करेंगे? ऐड करेंगे। इनको तो मल्टीप्लाई और बाकी को ऐड करना है। तो इस तरह से हॉरिजॉन्टली तो क्या चलेगा? मल्टीप्लिकेशन, और वर्टिकली क्या चलेगा? एडिशन चलेगा। क्योंकि यहां कौन सी कंडीशन है? एंड वाली, और इनके बीच में कौन सी कंडीशन है? और वाली। तो आपको ये करना है। अब देखो यहां पे भी एक चीज है कि कितने में से कितने लेने, वो भी तो देखना पड़ेगा ना बेटा। ca कितने थे, क्या करेंगे? Six C three multiplied by ये कितने थे? चार, four C two multiplied by वो कितने थे? फाइव, फाइव सी टू। इसका रिजल्ट जो आएगा वो यहां लिखेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद नीचे सेकंड वाले में फिर इसमें तीसरे वाले में, ठीक है, अब नेक्स्ट वाले में six C five multiplied by four C one and five C one. Next में sorry six C four multiplied by four C one five C two. Then after last में six C four multiplied by four C two multiplied by, अब देखो कुछ चीजें तो बिल्कुल डायरेक्ट लिखने जैसी है, उसको हटा देते हैं, अब उसका कोई काम नहीं है, सिर्फ इसी का काम है हमें। इनके रिजल्ट हमें निकालने हैं और रिजल्ट एकदम एक्यूरेट आने चाहिए। एक्यूरेसी के लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डिटेल में करेंगे अभी, बाद में आप शॉर्टकट में भी कर सकते हो। सबसे पहले सिक्स सी थ्री को सॉल्व करेंगे तो कैसे करेंगे, six P three upon factorial three करके बताओ, what will be the answer. 120। But बेटा सब लोग करके देखो तो कंफर्म आंसर मिले। आ रहा है 120, 720, फैक्टोरियल 3 से डिवाइड करके, डिवाइड भी तो करेंगे ना फैक्टोरियल 3 से, आर की वैल्यू 3 है तो फैक्टोरियल 3 से डिवाइड मतलब 6 से डिवाइड, फिर फोर सी टू की वैल्यू सिर्फ, अच्छा 120 ऊपर वाली पी की परम्यूटेशन की वैल्यू 120 है तो सिर्फ 20 आएगा आंसर। वापस से करके देख लो बेटा, पूरा करके देख लो एक बार, मैं वापस से समझा देता हूं। देखो मैं वापस से एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं, अगर मान लो पिछली क्लास किसी ने मिस की होगी तो शायद नहीं समझ में आएगा। सिक्स सी थ्री को कैसे सॉल्व करेंगे, we are taking it separately. Six C three, ठीक है, तो ये क्या होगा, six into five into four, और यहाँ पे क्या होगा, थ्री इंटू टू सिक्स। ये सिक्स से सिक्स कट जाएगा तो the answer will be twenty only. ये ऐसे होगा बेटा। तो आप देखिए कैलकुलेटर से अगर कर रहे हैं तो भी सही करें और बाय ऐसे अगर लिख के करेंगे तो भी वही आएगा। तो आंसर इज नॉट 120, 120 तो इसका आंसर आएगा बेटा, 120 तो एनपीआर मतलब सिक्स पी थ्री आएगा, उसको फिर 6 से डिवाइड भी करेंगे तो हमें 20 मिलेगा। तो ये आपका आंसर क्या हो जाएगा, ट्वेंटी। तो अब आप यहां पे क्या लिखेंगे? Twenty into six into thirty. What will be the final answer? इसको एक बार छोड़ दो भले, फिर क्या करना? नहीं नहीं, इसको छोड़ दो। छोड़ा क्यों? क्योंकि हम पहले क्या करेंगे, multiply M plus multiply M plus M plus करके एम आर सी, तो डायरेक्ट हो जाएगा। या फिर आप लिख के करना चाहो तो you can do in the. इसका आंसर क्या आएगा? थ्री सिक्स जीरो जीरो। ठीक है, दूसरे वाले का बेटा ये थर्टी सिक्स हंड्रेड मेरे को डाउटफुल लग रहा है ऊपर वाले का आपका। नहीं, ये फोर सी टू की वैल्यू सिक्स है। Four C two, four into three upon two, हाँ सिक्स है। फिर फाइव सी टू तो थ्री तक नहीं आएगा, फाइव इंटू फोर। ये फाइव सी टू की वैल्यू देखो एक बार वापस, ये ये गलत है। फाइव सी टू आपने थर्टी बताया, ये गलत है, गलत है बेटा। यस, I was sure कि आप ये गलत कर रहे हो। इसको ऐसे नहीं करेंगे बेटा, आप थोड़ा ध्यान से करो क्योंकि परम्यूटेशन और combination में डिफरेंस है, तो इसीलिए मैंने बोला ना वैल्यू गलत बता रहे हो आप। ट्वेल्व हंड्रेड आएगा। वापस से एक बार थोड़ा ध्यान से करो, थोड़ा सा ध्यान से करेंगे तो हो जाएगा, ऐसे कोई दिक्कत नहीं। ये आ गया ट्वेल्व हंड्रेड। अब नीचे की वैल्यू ये ट्वेंटी की ट्वेंटी रहेगी, ये चेंज होके कितनी हो जाएगी? Four C three, four C three, four आएगी वैल्यू फोर सी थ्री की। कैसे सॉल्व? अरे देखो देखो करके देखो बेटा, करे बिना नहीं आएगा। Four C three that is four P three upon factorial three. Four P three कितना होगा? Four minus three, four into three into two, और नीचे क्या आएगा? नीचे क्या आएगा? सिक्स। नहीं नहीं, फोर माइनस थ्री क्या आएगा? वन। तो वन है तो पूरा लिखना पड़ेगा इसको, फोर इंटू थ्री इंटू टू और नीचे थ्री इंटू टू, तो फोर ही तो आ रही है वैल्यू। आप कैसे कर रहे हो बेटा? तो ये डेसिमल में क्यों ला रहे हो आप आंसर?
फोर को डिवाइड क्यों कर रहे हो बेटा थ्री से? आप ये सोचो ना, फोर पी थ्री कैसे निकलता है, आप भूल गए, आप भूल चुके हो। देखो फोर पी थ्री मतलब क्या होगा, four into three into two into one, और नीचे क्या आएगा, n minus r, n minus r ही आता है ना, तो four minus three is equal to factorial one, तो फैक्टोरियल वन तो वन ही रहेगा, तो ऊपर वाली वैल्यू तो यही रहेगी और नीचे उसके फैक्टोरियल थ्री आ जाएगा, तो इसका मतलब वैल्यू क्या आएगी, फोर। आप अगर ये नहीं समझ में आ रहा बेटा कोई बात नहीं है, आप डायरेक्टली एन सी आर का फॉर्मूला लगा लो, पूरा फॉर्मूला से कर लो, आप पी आर वाले को छोड़ दो एक बार के लिए, कंफ्यूजिंग नहीं होना चाहिए कभी भी। इसका तो फाइव आएगा बेटा, थ्योरम बताई थी ना, थ्योरम बता दी थी। तो ये क्या हुआ, इसकी वैल्यू हमारी आई फोर और इसकी वैल्यू तो फाइव ही रहेगी, तो ये फोर हंड्रेड हो गया। Now coming to next one, ये ट्वेंटी रहेगा, इसकी वैल्यू फोर रहेगी, इसकी, इसकी वैल्यू क्या है, टेन, ठीक है। फाइव सी टू भी टेन और फाइव सी थ्री भी टेन हो नहीं सकता, नहीं। देखो कैसे करना है, वापस से देखो एक बार, लास्ट टाइम देखो। फाइव सी थ्री, हमें ऊपर वाले को पहले क्या मानना है, परम्यूटेशन मान के करना है। फाइव माइनस थ्री कितनी आ रही है, ट्वेंटी। फाइव माइनस थ्री कितना होगा, टू। तो इसका मतलब कहां तक ले जाएंगे इसको, थ्री तक। टू वाली चीज से नहीं लिखना, तो फाइव फोर और थ्री, और नीचे क्या आएगा, फैक्टोरियल आर, तो थ्री इंटू टू, थ्री से थ्री गया तो टेन ही आएगी वैल्यू, तो आंसर तो फिर भी टेन ही आ रहा है। फाइव सी थ्री वापस से दूसरे फॉर्मूले से करके देखते हैं, दूसरे वाले से। Yes, the value will be ten, confirm हो चुका है, दोनों से वैल्यू टेन ही आ रही है। इसका मतलब जो हमारा तरीका है वो बिल्कुल सही था, हमने कुछ गलत नहीं किया, तो वैल्यू इज टेन। आप चाहो तो ये चूज कर लो या वैसे कर लो परम्यूटेशन वाले से, आपका आंसर सेम ही रह रहा है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि ये सही किया है हमने, गलत नहीं किया है। तो यहाँ पे वैल्यू क्या रहेगी, टेन, तो आंसर कितना हुआ, 800। Now coming to this one, six C five, थोड़ा सा ध्यान से, सिक्स कितना हो जाएगा? Now this one six C four, देखो क्या होगा, सिक्स, मैं बता रहा हूं एक बार वो वैल्यूज टाइप करो अपने कैलकुलेटर पे, six into five into four into three, three sixty, three sixty को लिख लिया, अपॉन में क्या आएगा, four into three into two, तो क्या आएगा, फिफ्टीन आंसर आएगा। कितना हो जाएगा? Now last one, fifteen into four C two की वैल्यू ऊपर से ले लेंगे, सिक्स, फाइव सी वन की फाइव, तो what will be the, now add these values. अब इन वैल्यूज को ऐड करना हमारा लास्ट काम है। This is your final answer. नहीं आएगा, कंफर्म नहीं आएगा। एक क्वेश्चन में अगर इतना टाइम लग रहा है तो फिर एक ही क्वेश्चन थोड़ी ना मिलेगा पेपर में। और अगर ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना तो बेटा एक बार के लिए तो छोड़ ही देना, अटेम्प्ट ही मत करना, क्योंकि इतना टाइम अगर तुम एक में लगाओगे तो बाकी के क्वेश्चन कब अटेम्प्ट करोगे। ये सिर्फ कॉन्सेप्ट समझाने के लिए रहते हैं। इन क्वेश्चन से हम सिर्फ कॉन्सेप्ट समझ रहे हैं कि कब ऐड करना है, कब मल्टीप्लाई करना है, और पूरा एक साथ जब बहुत सारी चीजें करते हैं तो थोड़ा माइंड ओपन अप हो जाता है, फिर उससे आपको आगे के लिए बहुत सारी चीजें मिल जाती है। अब हम एक बार मैच कर लेते हैं, सिक्स फाइव सेवन जीरो ही आंसर यहाँ पे है या कुछ गड़बड़ हुआ है? Three five seven zero. This is the correct answer and this is an achievement for you as well. आपके लिए भी अचीवमेंट रहा है कि आपने सही करा है बिना देखे। मैं हमेशा एक चीज बोलूंगा आपको, सॉल्यूशन देख के कभी भी क्वेश्चन नहीं हो सकता, क्योंकि हमारा दिमाग सॉल्यूशन पे ही रह जाता है, इसीलिए कभी भी सॉल्यूशन देख के क्वेश्चन नहीं करना है। आप क्वेश्चन देख लो, फिर एक बार ट्राई करो अपने आप और फिर सॉल्यूशन से मैच करो।
maths का सबसे बड़ा रूल यही है, जितना हम गलती करेंगे उतना वो हमारे दिमाग में बैठती जाएगी, रिटेन होगी। गलती से सबक मिला है ना, लेकिन अगर सामने अगर कोई आपको सॉल्यूशन दिखा के करवा रहा है तो आप गलती कर कहाँ रहे हो, आप तो देख के करे जा रहे हो ना वो चीजें। तो आपको ये ध्यान रखना है कि कभी भी आपको सॉल्यूशन से क्वेश्चन नहीं करने, आपको खाली क्वेश्चन देख के अटेम्प्ट करना है, ट्राई टू मैच। और वो जो अचीवमेंट आता है ना, वो एक सही आंसर मिलना, वो एक अलग फीलिंग देता है, वो प्राउड फील करवाता है कि देखो मैंने आंसर सही निकाल लिया। और जब मैच नहीं होता है ना तो बहुत ज्यादा गुस्सा आता है, किस पे, खुद पे, कि क्या गलती हो गई। अब वो गलती जब देखोगे ना तो एग्जाम में पक्का वो गलती नहीं होगी, क्योंकि आपको याद आता रहेगा भी मैंने घर पे ये गलती की थी करते टाइम पे, तो अब नहीं करनी। और जो बच्चे सिर्फ सॉल्यूशन देख लेते हैं ना, उनके साथ ना गलती हुई ना उन्होंने सबक सीखा, और एग्जाम में करेंगे फिर वो गलती, क्योंकि उन्होंने सिर्फ सॉल्यूशन से किया है। इसलिए कभी भी याद रखना, एग्जाम्पल ही क्यों ना हो, आपको करना किससे, अपने तरीके से। उसका तरीका मत देखो, खाली वहां से क्वेश्चन लो, फिर मैच करो अपना फाइनल आंसर। अभी हमें इससे क्या मतलब है, ये मेथड वन क्या लिख रहा है, टू क्या लिख रहा है, हमने अपना पूरा सोल्यूशन खुद किया है और हमारा आंसर भी मैच हो गया। दैट मींस हमारा तरीका भी ठीक है, आंसर भी ठीक है। अब आ जाते हैं एग्जाम्पल फाइव पे। एग्जाम्पल फाइव देखो, अ पर्सन हैज ट्वेल्व फ्रेंड्स, एक इंसान के पास बारह दोस्त है, ऑफ हुम एट आर रिलेटिव्स, जिसमें से आठ उसके रिश्तेदार है। मतलब हो जाता है ना, हम रिश्तेदारी में भाई बहनों को भी फ्रेंड मान लेते हैं, है ना, कई अंकल आंटी को भी फ्रेंड बना लेते हैं, क्या दिक्कत है, जनरेशन गैप है तो क्या हुआ, वो ज्यादा कूल होंगे या आप ज्यादा एज वाली बातें करते होंगे, तो दैट्स वाई आप बना सकते हो। बारह लोग इसके दोस्त है जिसमें से आठ रिश्तेदार है, तो बेटा जो रिश्तेदार नहीं वो कितने हुए, चार ही हुए ना, ओनली फोर। अब आते हैं in how many ways can he invite seven guest such that five of them are relatives. अब उसको सात लोगों को इनवाइट करना है, सात दोस्तों को, और सात में से कितने रिश्तेदार होने चाहिए, पांच, तो दो अलग भी हो सकते रिलेटिव्स के अलावा। क्वेश्चन जो बोल रहा है वैसे वैसे ही सॉल्व करते हैं। टोटल फ्रेंड्स कितने हैं, रिलेटिव्स कितने हैं, तो नॉन रिलेटिव्स कितने हुए, इनवाइट कितने लोगों को करना है, जिसमें भी दो कैटेगरी है, पांच रिलेटिव्स और बचे कितने, टू नॉन रिलेटिव्स। बेटा दोनों चीजें साथ में होगी कि अलग-अलग?
ये दोनों साथ में आएंगे कि और वाली कंडीशन है कि एंड वाली? भाई ये जो सात लोग आएंगे ये एक साथ आएंगे कि जो पांच आएंगे उसके अलावा दो आएंगे? एक साथ ही आएंगे ना, सात के साथ। तो मल्टीप्लाई होगा कि ऐड होगा? मल्टीप्लाई, एंड वाली कंडीशन है। अब यहां पे देखो ये पांच लोग कहां से लेने बेटा, तो एट सी फाइव मल्टीप्लाई कर देंगे। टू नॉन रिलेटिव्स किसमें से आएंगे? इसका जो भी आंसर आएगा that will be our final answer. सबसे पहले करेंगे eight C five, final answer fifty six. पिछले वाले क्वेश्चन में this will be fifty six and this will be six, तो value will be three three six. Everybody got this answer? सबका यही आ रहा है? Yes Mahak, Reema, let's check. कौन सा वाला? This one, कुछ मिस्टेक हुई है। Let's check the answer. The final answer is matched three three six. इसका मतलब हमने सही किया है, ठीक है। Now, a company wishes to simultaneously promote two of its six department heads. Simultaneously का मतलब बताओ। अच्छी हमें कमांड लैंग्वेज पे भी होनी चाहिए क्वेश्चन की। साइमल्टेनियसली मतलब साथ साथ होने वाली चीजें, साथ साथ होने वाली चीजें, तो इसीलिए वर्ड यूज क्या किया है इन्होंने, simultaneously. A company wishes to simultaneously promote two of its six department heads to assistant manager. छह डिपार्टमेंट हेड को असिस्टेंट मैनेजर बनाने का क्या किया है कंपनी ने, डिसाइड किया है, और एक साथ बनाना है। छह में से दो को असिस्टेंट मैनेजर बनाना है। In how many ways these promotions can take place? All वाली कंडीशन, तो दो को एक साथ ही ले लो, अलग अलग से कौन से दो ये थोड़ी ना बोला, कौन से दो ये नहीं बोला ना, और दोनों को ही असिस्टेंट मैनेजर बनाना है। क्या ऑर्डर या अरेंजमेंट है? नहीं, दोनों ही असिस्टेंट मैनेजर बनने और छह में से है, तो क्या होगा आंसर? Six C two.
सिंपल है ये तो बिल्कुल कि छह है उसमें से आपको दो को असिस्टेंट मैनेजर बनाना है एक साथ, अलग अलग नहीं, ऐसा नहीं है एक को बनाना है, सबको बनाना है, दोनों को मतलब। तो आंसर क्या आएगा सिक्सटी टू का? फिफ्टीन। तो there are fifteen ways to do this thing, fifteen ways. Now next question, a building contractor needs three helpers. एक बिल्डिंग कॉन्ट्रैक्टर को तीन हेल्पर की जरूरत है एंड टेन मैन अप्लाई, और उसके लिए दस लोग आ जाते हैं। जैसे नहीं होता कहीं पे वैकेंसी आई तीन लोगों की, दस ने अप्लाई कर दिया, ये तो दस कम बता रहा है, दस नहीं सौ आ जाएंगे वहां पे, हमें रख लो हमें रख लो। तो ये कह रहा है कि दस लोगों ने अप्लाई कर दिया, तीन की जगह है। In how many ways can the selection take place? one twenty. कैसे पता लगा कि मुझे combination करना है, परम्यूटेशन नहीं, क्योंकि कोई से भी तीन ले लेगा, ऐसा थोड़ी ना है, सबको एक ही तो पोजीशन दे रहे हैं। हाँ, एक ही तो पोजीशन दे रहे हैं ना सबको हेल्पर की। तो the answer will come when you do ten C three, और वो कितना आएगा बेटा? वन ट्वेंटी, और आंसर भी वन ट्वेंटी ही है। अब यहां से आता है क्वेश्चंस का थोड़ा सा लेवल अप। वैसे ही क्वेश्चन अगर एग्जाम में मिलेंगे तो ऑप्शन मिलेंगे साथ में, तो ऑप्शन से हो जाएंगे आसानी से, लेकिन यहां पे ऑप्शन नहीं दिए गए हैं तो हमारे को बिना ऑप्शन के करना भी आना चाहिए। ये सिखाएगा पूरा ऑप्शन के बिना करना। अब ऑप्शन के बिना करने के लिए हमें क्या करना है, क्वेश्चन को प्रॉपरली सॉल्व करना है। थोड़ा लेंदी जाएगा लेकिन समझना जरूर है टेक्निक। फिर उसके बाद अगर ऑप्शन से करते हो तो वो इजीली ऑप्शन से हो जाएगा, पर एक बार टेक्निक भी आनी चाहिए, कई बार ऑप्शन से नहीं हो पा रहा तो वो टेक्निक एग्जाम में फिर लगा सकते हो। तो सबसे पहले क्या बोला, in each case find N, दोनों ही केसेस में एन की वैल्यू मुझे फाइंड करनी है। पहला केस क्या है, four into N C two is equal to N plus two C three. इसको सॉल्व करके आपको एन की वैल्यू बतानी है। स्टेप बाय स्टेप चलेंगे, आप साथ साथ बताते जाएंगे क्या करना है आगे, आप सब बताएंगे, है ना, करेंगे ना साथ में, ऐसा थोड़ी ना है कि अकेले मेरे को ही करना है, ठीक है। Four N C two equal to N plus two C three and you have to find out the value of N. N की वैल्यू निकालनी है सबसे पहले। एन सी टू क्या लिखूं बेटा, फैक्टोरियल एन, फैक्टोरियल, और भी कुछ लिखना पड़ेगा, ठीक है, factorial two equal to n plus two, तो क्या होगा? फैक्टोरियल, नीचे क्या आएगा बेटा? N plus two minus three, और फिर से क्या लिखूंगा? मल्टीप्लाइड बाय फैक्टोरियल थ्री। बेटा देखो फैक्टोरियल टू की वैल्यू क्या होगी? टू इंटू वन, टू ही आएगी। फिर उसके बाद वो फोर है, पहले ही कैंसिल कर सकते हैं, इसको कैंसिल कर देते हैं, राइट। फिर आगे का काम शुरू करते हैं। एन माइनस टू मुझे हटाना है तो बाहर क्या निकालूं उसमें से? एन, फिर एन माइनस वन, फिर क्या बच जाएगा? एन माइनस टू। तो हम क्या निकाल लेते हैं? एन और एन माइनस वन निकाल लेते हैं, क्या बचेगा? एन माइनस टू, और यहां भी क्या है? एन माइनस टू, कैंसिल हो जाएगा। यहां पे क्या है, कर सकते हैं, ये क्या होगा? एन माइनस वन, ये एन माइनस वन होगा, ऊपर है एन प्लस टू, क्या करूं सेम करने के लिए? इसको हम क्या लिख देते हैं अभी के लिए, इसको हटा दो एक बार, एन माइनस वन लिख दो तो कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। अब बताओ एन प्लस टू निकालेंगे तो क्या बचेगा? एन प्लस वन, फिर एन प्लस वन निकालेंगे तो क्या बचेगा? एन बचेगा, फिर एन निकालेंगे तो एन माइनस वन बचेगा, तो क्या निकला? N plus two, N plus one और एन, फिर जाके हमारा अंदर बचेगा फैक्टोरियल एन माइनस वन। साथ ही साथ इसको भी सॉल्व करते हुए चलेंगे, थ्री इंटू टू सिक्स, इसकी वैल्यू सिक्स आ जाएगी, ये कैंसिल हो गया। नाउ सारी चीजें फैक्टोरियल के बाहर आ चुकी है। नाउ ले लो, मल्टीप्लाई करते हुए चलो, सिक्स को उधर ले जाएंगे, सिक्स को उधर ले जाएंगे, ये क्या बनेगा बेटा? N into N, N square, पर कितना? सिक्स एन स्क्वायर, और ये भी सिक्स है तो minus six n equal to, इसको मल्टीप्लाई करेंगे, देखो एन बाहर भी एन है, उसको बाद में लेना है, पर क्यों लेना है? आप पहले दिमाग लगाओ ना, एन दोनों साइड है तो क्या कर दो, कैंसिल कर दो, तो सॉल्यूशन इजी हो जाएगा ना भाई। एन को लोगे तो क्यूब्स में आएगा, फिर वो सॉल्व करने में दिक्कत करेगा, तो क्यों लेना उसको, उसको हटा दो। अब करो तो सिक्स एन माइनस सिक्स, और यहां पे क्या होगा? N square plus two n plus n plus two हो गया। अब इसको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना लेते हैं। क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाने के लिए हम सारी टर्म्स को एक साइड ले जाते हैं। सबसे पहले एन स्क्वायर है बेटा, और कुछ एन स्क्वायर वाली टर्म है नहीं, तो एन स्क्वायर तो एन स्क्वायर ही रहेगा। ये प्लस टू एन और एन थ्री एन, बट उधर भी तो माइनस सिक्स एन है, उधर आएगा तो क्या बचेगा? माइनस का थ्री एन।
यहां पे क्या है? टू, और यहां पे क्या है? माइनस सिक्स, तो इधर आके क्या बनेगा? करो सॉल्व, स्प्लिट करो। ये कुछ गड़बड़ की है आप लोगों ने, देखते एक बार। Six n minus six, n square plus two n plus n plus two, ठीक तो है, सही है, n square plus three n. ऊपर कुछ इसके हो सकते हैं क्या फैक्टर? पहले तो ये देखो, आठ के फैक्टर क्या होंगे? ऐसे तो नहीं होंगे, फोर और टू, इसके अलावा कोई और ऑप्शन ही नहीं है। इसका मतलब कोई तो मिस्टेक कहीं पे हुई है। एक बार वापस से देख लो इसको। यहाँ पे अच्छा एक चीज छोड़ दी है, टू था वहां पे, वो हमने छोड़ दिया, उसको तो लिया ही नहीं। वो जो टू था वी हैव लेफ्ट इट, उसको छोड़ा है, तो इसका मतलब यहाँ पे टू भी रहेगा ना साथ में। अब ये टू है यहाँ पे, तो यहाँ पे ट्वेल्व एन और माइनस ट्वेल्व आएगा। देखो बेटा एक बार कि सिक्स इंटू टू ट्वेल्व, तो ये वैल्यूज यहाँ पे ट्वेल्व एन माइनस ट्वेल्व आएगी। दिस वाज द मिस्टेक, इसको सही कर लेते हैं। Twelve n minus twelve, now the equation will change. N square, अब क्या होगा? माइनस का नाइन एन और प्लस का fourteen is equal to zero. Now seven and two, n square minus seven n minus का टू एन प्लस का fourteen is equal to zero. N minus seven n minus two is equal to zero. तो एन इज इक्वल टू, एक साथ दोनों वैल्यू हो सकती है क्या? नहीं, एक बार सेवन एक बार टू, दोनों वैल्यूज एक्सेप्टेबल है, क्योंकि दोनों वैल्यू क्या है? पॉजिटिव है। अगर नेगेटिव होती तो एक ही लेते, नेगेटिव वाली को हम मानते ही नहीं। तो हमारी वैल्यू आ गई सेवन और टू। लेट्स चेक कि सही है या गलत। सेवन एंड टू। अब अगला वाला आप खुद सॉल्व करेंगे अभी के अभी, नहीं नहीं अभी करेंगे, इसको करो, ये तो इजी है बल्कि उससे। नहीं नहीं अभी करना है, अभी अभी नहीं, यहाँ पे तो बहुत टाइम लग जाएगा। क्यों?
नहीं, ट्राई टू डू, थोड़ा सा एफर्ट तो करना बनता है। N plus two C N is equal to forty five. Homework में कर लेना, पर करना जरूर एक बार ट्राई। किस चीज का? फिर से? Okay okay. A box contains seven red, six white and four blue balls. ये थोड़ा थोड़ा प्रोबेबिलिटी जैसा फीलिंग दे रहा है। प्रोबेबिलिटी में ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, इतनी इतनी बॉल्स है, इतने इतने कलर की है, चूज करेंगे। अब देखो, seven red, six white and four blue balls are there in a box. तीन तरह की बॉल्स है। How many selection of three balls can be made so that, तीन बॉल एक बार में सेलेक्ट करनी है। अब अलग अलग क्वेश्चन में अलग अलग कंडीशन दी है। देखो टोटल बॉल्स कितनी कितनी है पहले ये देखो, seven red, six white and four blue. Red, blue और व्हाइट। रेड कितनी थी? सेवन। ब्लू कितनी थी? सिक्स और फोर। व्हाइट सिक्स है, एक सेकेंड वापस से देखते हैं। हाँ, six white and four blue. ठीक है, अब ये हो चुका है। अब हमें कंडीशंस देखनी है कि तीन सेलेक्ट करनी है। ये तो फिक्स है कि three balls are to be selected, three balls select करनी है इसमें से। अब कौन सी पहली कंडीशन क्या दे रहा है? फर्स्ट कंडीशन के अंदर ये बोल रहा है ऑल थ्री आर रेड, तीनों रेड होनी चाहिए। बोलो क्या आंसर होगा, क्या लिखूं? रेड बॉल टोटल कितनी? सेवन। और कितनी लेनी? बेटा ये क्यों नहीं लिए साथ में? क्योंकि ये बॉल ही रेड रहा है। कंडीशन ये है कि रेड लेनी है, तो सेवन सी थ्री थर्टी फाइव। वापस देखो थर्टी फाइव, Second condition, none is red, कोई भी बॉल रेड नहीं होनी चाहिए। बताओ बेटा क्या लिखूं? कोई भी बॉल रेड नहीं होनी चाहिए, तो रेड वाली को हटा दो, फिर किसमें से लेनी? इन दोनों में से, तो four plus six ten, ten C three. बेटा बॉल तो तीन ही लेनी है ना, वो तो ऊपर फिक्स है, थ्री बॉल सिलेक्ट करनी है, ये तो फिक्स रहेगा। इस बार आंसर इज 120, ठीक है। अब थर्ड क्वेश्चन, तीसरी condition, one is of each colour, एक बॉल हर कलर की होनी चाहिए। क्या एक से ज्यादा तरीका होगा बेटा? नहीं, क्योंकि बॉल तीन ही है। अगर चार दे देता ना तो फिर सोचना पड़ता, किसी में से कभी दो लेनी है, है ना। अगर चार देता तो प्रॉब्लम होती, तीन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पहले वाले की कितनी थी? Seven C one multiplied by six C one multiplied by four C one, यही होगा। हर में से एक एक ले लिए ना बेटा। Seven into six into four, one sixty eight, इस तरह से हो जाएगा। क्लियर है? समझ में आ रहा है कि हम किस तरह से क्वेश्चन में आंसर निकाल रहे हैं? अब आंसर्स मैच करते हैं हमारे। पहले का आंसर क्या था? 35, दूसरे का आंसर क्या था? 120, और तीसरे का आंसर इन्होंने कहा लिखा है? ये रहा 168। तीनों आंसर आपके बिल्कुल मैच हुए हैं। तो इसका मतलब combination कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्ट टॉपिक नहीं है। अगर आप परम्यूटेशन पहले प्रैक्टिस कर चुके हो अच्छे से तो combination में आपको दिक्कत नहीं आएगी। हाँ, तो वहाँ जो गलतियाँ करी बेटा, यहाँ पे सबक मिलके सही हो रहा है ना सब। हाँ, इजी लग रहा है अभी तक तो, आगे पता नहीं, एक्सरसाइज अभी शुरू नहीं हुई है ना, एक्सरसाइज में आती है प्रॉब्लम तो सारे। वाह, वेरी नाइस। ओहो, if ten P R is equal to this, ये थोड़ा अलग क्वेश्चन है, मतलब इसमें सिंपल नहीं है। हाँ, ten P R is equal to six zero four eight zero zero and ten C R is equal to one twenty, find the value of R. बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बेटा। टेन पी आर की वैल्यू दे दी और टेन सी आर की वैल्यू दे दी और बोला है वैल्यू ऑफ आर फाइंड करो, आर की वैल्यू बता दो क्या रहेगी आर की वैल्यू।
Tan P R is equal to six zero four eight zero zero. एक बार चेक कर लेते हैं वैल्यू सही है ना? यस। और tan C R is equal to one twenty. और मुझे निकालना क्या है? आर। बेटा इसीलिए हमने फॉर्मूला पढ़ा था परम्यूटेशन combination का कंपैरिजन वाला फॉर्मूला। क्या लिखते हैं हम? टेन सी आर को क्या लिख सकता हूं? Tan P R upon factorial R. तो इसको उधर ले जाऊंगा तो क्या हो जाएगा? मल्टीप्लाई। ये इधर डिवाइड में तो उधर जाके क्या होगा? मल्टीप्लाई। तो अब इसको मल्टीप्लाई कर दो। पर मुझे वैल्यू किसकी चाहिए बेटा? फैक्टोरियल आर की। तो मल्टीप्लाई क्यों करूं? क्रॉस मल्टीप्लाई करो ना, इसको नीचे ले आओ। तो factorial R is equal to tan P R upon tan C R. दोनों वैल्यूज गिवन है क्वेश्चन में, इसको अपॉन करके आंसर निकल जाएगा six zero four eight double zero upon one hundred twenty. Tell me the value. But ये तो फैक्टोरियल में चाहिए मुझे, अब फैक्टोरियल में इसकी वैल्यू कैसे आएगी? ये किसका फैक्टोरियल होता है? करके देख लो। हाँ, सेवन फैक्टोरियल की वैल्यू ही फाइव जीरो फोर जीरो है। तो इसको क्या लिखेंगे? Factorial R is equal to factorial seven. तो आर की वैल्यू क्या हो गई? सेवन। आसान था ना क्वेश्चन? देखने में कई क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट लगते हैं, लेकिन जब हम शुरू करते हैं उसके बाद पता चलता है the question is very simple, कोई बहुत ज्यादा डिफिकल्टी लेवल उसमें नहीं था। ठीक है, आंसर मैच कर रहे हैं बेटा, r is equal to seven. तो हमने सही आंसर। अब देखो नेक्स्ट क्लास में हम प्रॉपर्टीज देखेंगे कि परम्यूटेशन की जैसे प्रॉपर्टीज दी गई थी वैसे यहाँ पे कुछ combination की भी प्रॉपर्टीज आपको दे रखी है, उन प्रॉपर्टीज को कैसे यूज करना है क्वेश्चन में, वो यूज भी हम कल की क्लास में सीख लेंगे। अब होमवर्क में मैंने एक ही क्वेश्चन दिया बेटा आपको, और वो आपका हो जाना चाहिए, एक बार ट्राई जरूर करना, ठीक है। दैट्स ऑल फॉर टुडे, बाकी काम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे।